हलो फ्रेंड्स आजके इस वीडियो में मैं आपको यह बताने जाँ रहा हूँ कि कैसे आप अपने लावा व्यू एडरोट मॉयल फोन में आप जो है Screen Time Out का यह option मिल जागा इसे select कर लेना है अब यहाँ पर Screen Time Out का छोटा सा page आ जाता है अब यहाँ पर आपको इसमें काफी सारी timing दी हुए है जैसे 15 second, 30 second, 1 minute, 2 minute, 5 minute ठीक है तो यहाँ पर काफी और भी settings है और भी timing है तो यहाँ पर मेरा पहले से 10 minute पर है आप इसे जो दूसरे पर अगर time पर select कर लेते हैं जैसे मैं इसे 5 minute पर select कर लेता हूं तो आप यहाँ पर देख सकते है Screen Time Out के निचे यहाँ पर 5 minute आ चुका है तो यह Screen Time Out setting जो आपकी इस तरह की से change हो जाती है अब यह setting जो है change होने के बाद कैसे काम करती है यह मैं आपको दिखा देता हूं ठीक है तो जब भी आपके mobile phone की light on होगी phone की light on है और आपका mobile phone कहीं पर भी रखा हुआ है आप उसे use नहीं कर रहे है तो 5 minute बाद होगा क्या कि आपके mobile phone की light है वो automatic off हो जाएगी ठीक है तो यह setting जो है कुछ इस तरह के से काम करती है जो भी time आप select करेंगे उसके according जो है वो light अपने आप off हो जाएगी ठीक है तो यह setting जो है कुछ इस तरह के से काम करती है ठीक है तो यहाँ पर जो है आप इस setting को shortcut impost तरीके से कैसे ढूड सकते हैं यह ओंड यह भी आपको बता देता हूँ मैं कि कैसे आपमे ! इस setting को शौट कर तरीके से कैसे ढूड हो सकते हैं इसके लिए आप्को करना क्या है कि आपको अपने mobile phone k防़ का setting page open कर लेना है setting page open कर लीजिए तो आपको सबसे उपर ये search setting का option नज़र आएगा search setting आपको इसे select करना है और यहां पर आपको type करना है screen timeout screen time out ही यहां पर आपको type कर देना है इस तरीखे से तो आपको जो है नीचे की सायड या option एक नज़र आजागा screen time out का जब यह option show हो जाएगा तो इसे आपको select कर लेना है इससे होगा क्या है कि आपका mobile phone आपको जो है direct इस setting में लेकर आजाएगा और इस setting को इस तरीके से highlight करेगा तो यह एक shortcut तरीका मैंने आपको बता दिया इस setting को ढूंडने का आपके love of view android mobile phone में